Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Social School. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Non Ferrous Minerals के बारे में। पिछले वीडियो में हमने फेरस मिनरल्स के बारे में पढ़ा था। फेरस मिनरल्स जो होते हैं तो वो ऐसे मिनरल्स होते हैं जिनके अंदर आयरन कंटेंट होता है। Non Ferrous Minerals जो होते हैं वो ऐसे मिनरल्स होते हैं जिनके अंदर आयरन कंटेंट नहीं होता है। ठीक है, आयरन कंटेंट नहीं होता लेकिन वो मेटल होता है, तो मेटालिक मिनरल है लेकिन नॉन फेरस है। अब कहानी समझ में आ गई कि वो सारे मेटालिक मिनरल्स जिनके अंदर लोहा नहीं है, मारोगे तो टन से आवाज तो उसमें भी आएगी, लेकिन वो क्या है, वो आयरन वाला लोहा, मतलब आयरन वाला मेटल नहीं है ऐसा। ठीक है, आयरन वाला मेटल नहीं है, तो वो कौन सा मेटल है वो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। क्लियर हुआ? देखिए, तो Non Ferrous Minerals मैंने आपको समझा दिया क्या होते हैं। अब अगर बात की जाए तो शुरुआत में हमारी पिक्चर यहाँ पे ऐसे खत्म हो जाती है कि India is poorly endowed with the non ferrous metallic minerals except bauxite. Bauxite को छोड़ के जो दूसरे नॉन मेटालिक या फिर नॉन फेरस मिनरल्स हैं तो इंडिया में वो दूसरे नॉन फेरस मिनरल्स नहीं मिलते हैं। खत्म, कहानी खत्म हो गई यहाँ पे। तो India is poorly endowed with non ferrous metallic minerals except bauxite. समझ में आया? तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है? इंपॉर्टेंट चीज, अभी स्लाइडर आ गया तो Telegram चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, जहां से आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे कब कौन सा सेशन आने वाला है। साथ ही साथ आप Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए। Unacademy ऐप पर आपको ढेरों एक्साइटिंग फीचर्स मिलेंगे। उन ढेरों फीचर्स में ऐसा होता है जैसे आप क्या कर सकते हैं, स्पेशल क्लास अटेंड कर सकते हैं, लाइव पोल्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्विज होता है, अपने डाउट पूछ सकते हो, नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। ये सारे फीचर्स आपको Unacademy ऐप पर मिल जाएंगे। All what you are required to do is to use the code DIGRAJ Digraj and explore all these features on Unacademy app. Clear हुआ? चलिए, तो यहाँ पे आप जिस देखेंगे तो India is poorly endowed with non ferrous metallic minerals except bauxite. ठीक है, तो बॉक्साइट जो है, बॉक्साइट एक non metallic mineral, metallic mineral लेकिन नॉन फेरस मिनरल है। कैसे? तो बॉक्साइट से क्या मिलता है? आप सोच रहे होंगे सर बॉक्साइट कौन सा मेटल होता है? एल्यूमिनियम तो सुना होगा ना आपने। तो ये बॉक्साइट क्ले से निकाला जाता है एल्यूमिना, एल्यूमिना से निकाला जाता है एल्यूमिनियम। ठीक है, एल्यूमिनियम। तो इस तरह से एल्यूमिनियम हमें कहां से मिलता है? बॉक्साइट से। और एल्यूमिनियम के अंदर लोहा नहीं है लेकिन वो मेटल है। तो एक मेटालिक नॉन फेरस मिनरल क्या हो गया? मिनरल जो है वो क्या बॉक्साइट है। बॉक्साइट से आपको कौन सा मेटल मिलता है? एल्यूमिनियम मिलता है। ठीक है, वैसे एक और देखोगे तो कॉपर भी एक नॉन फेरस मिनरल की कैटेगरी में आता है। जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, ये सब नॉन फेरस में आएगा, लेकिन स्पेसिफिकली इन्हें लिया जा रहा है क्योंकि गोल्ड सिल्वर ये क्या है, ये प्रीशियस मेटल की कैटेगरी में भी आ जाते हैं। मतलब ऐसे किलो से नहीं बिकते हैं, कुंटलों से नहीं बिकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कॉपर हो गया। तो इनके बारे में आप पढ़ते हैं जरा। जैसे देखें what is the situation of bauxite in India. तो bauxite is the ore which is used in manufacturing of aluminium. आप बोलोगे हाँ बता दिया आपने। ठीक है, तो एल्यूमिनियम की मैन्युफैक्चरिंग में बॉक्साइट का इस्तेमाल किया जाता है। Bauxite is found mainly in tertiary deposits and is associated with laterite rocks occurring extensively either on the plateau or hill range of Peninsula India and also in the coastal tracts of the country. जहां लेटराइट सॉइल मिलती है ना, वहां आपको ये बॉक्साइट क्ले मिलेगी। बॉक्साइट क्ले क्या होती है, देखो ये फोटो देख के थोड़ा समझ में आ रहा होगा क्या है कि इसकी घिसाई बहुत हुई है, दिख रहा है घिसाई कैसे, तो लेटराइट सॉइल में आपको पता है एक्सटेंसिव रेनफॉल के कारण क्या होता है और एक्सटेंसिव टेम्परेचर के कारण ह्यूमस ह्यूमस सब बह जाता है, सिर्फ रफ एंड टफ पार्ट रह जाता है। और ये रफ एंड टफ पार्ट जो रहता है इसे बॉक्साइट क्ले कहा जाता है। इस बॉक्साइट क्ले को आप most of the time laterite rocks में देखने को मिलेंगे एक्सटेंसिवली आपको प्लेटू रीजन में, कोस्टल रीजन में, ठीक है। और इस आ, कह सकते हैं बॉक्साइट डिपॉजिट से आपको एल्यूमिनियम मिलता है, ठीक है। अगर इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखें हम, तो मैं आपको वही अगेन फिर से दोहरा रहा हूं जो पिछले वीडियो में दोहराया था कि मैप वर्क सारा करवा दूंगा, अभी सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते चलो। तो ऐसा है कि अगर ओडिशा की बात की जाए तो Odisha happens to be the largest producer of bauxite, ठीक है। Kalahandi and Sambalpur are the leading producers. Odisha में अगर आप आओगे तो आपको ओडिशा में जैसे अगर आप ये देखेंगे कोरापुट डिस्ट्रिक्ट है ना ओडिशा का, ये कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में आपको ये जो माइंस मिलेगी, कालाहांडी हो गया, संबलपुर हो गया, ये लीडिंग प्रोड्यूसर्स है। The other two areas which have been increasing their production are, ठीक है, बोलनगिरी एंड कोरापुट। तो ये आ, क्या कह सकते हैं आप, ये लीडिंग प्रोड्यूसर में बोलनगिरी हो गया, कोरापुट हो गया, ठीक है, कालाहांडी हो गया, संबलपुर हो गया, ये आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको बॉक्साइट प्रोडक्शन उड़ीसा में देखने को मिल जाएगा। The peatlands, the peatlands of Lohar, ठीक है, Lohardaga in Jharkhand have rich deposits. Gujarat, Chhattisgarh, Madhya Pradesh and Maharashtra are the other major producers. तो जैसे अगर आप देखेंगे यहाँ पे इधर आ जाते हैं हम तो क्या है गुजरात, ठीक है, तो गुजरात में आपको प्रोडक्शन देखने को मिल जाएगा, छत्तीसगढ़ में आपको बॉक्साइट का प्रोडक्शन देखने को मिल जाएगा, बिलासपुर कटनी वगैरह, ठीक है, बिलासपुर कटनी बेल्ट जो है ना, तो बिलासपुर कटनी ट्रेन भी चलती है, और बिलासपुर कटनी जैसा मध्य प्रदेश का देखोगे तो कटनी में क्या है आपको बॉक्साइट मिल जाएगा। अमरकंटक प्लेटू, जैसे हमने यहाँ पे पढ़ा क्या कि प्लेटू रीजन जो है तो bauxite is mainly found, bauxite, bauxite is found mainly in tertiary deposit and associated with laterite uh, rocks occurring extensively either on the plateau or in hills, ठीक है। तो जैसे अमरकंटक प्लेटू एक, वहां पे आपको बॉक्साइट डिपॉजिट मिल जाएगा छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की बॉर्डर पे। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन है बॉक्साइट का, ठीक है, ये डिस्ट्रीब्यूशन है। इसके अलावा जैसे देखोगे तो भावनगर, जामनगर इन गुजरात है अदर मेजर डिपॉजिट्स। जो जो इंपॉर्टेंट मैप वर्क है जो CBSE देती है वो मैं करवा दूंगा, अभी डिस्ट्रीब्यूशन देख लो बस। गुजरात में हो गया, Chhattisgarh has bauxite deposit in Amarkantak plateau while Katni, Jabalpur area and Balaghat in Madhya Pradesh have important deposits of bauxite, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट डिपॉजिट्स ऑफ बॉक्साइट और आपको देखने को मिल गए कहां पे, तो ये आपने पूरा देख लिया क्या, छत्तीसगढ़, अमरकंटक, मध्य प्रदेश वाला जो पूरा रीजन है वहां पे। फिर उसके बाद क्या है, कोलाबा, थाने, रत्नागिरी, सतारा, पुणे, कोल्हापुर, महाराष्ट्र, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ कहां पे, कोलाबा, थाने, रत्नागिरी, सतारा, ठीक है, पुणे, कोल्हापुर, ये सब महाराष्ट्र में। तो these are the important centres in Maharashtra, ये महाराष्ट्र के इंपॉर्टेंट सेंटर्स हो गए, इंपॉर्टेंट प्रोड्यूसिंग सेंटर्स हो गए। Tamil Nadu, Karnataka and Goa are minor producers of bauxite. उसी के बाद में अगर माइनर प्रोड्यूसर्स की बात करें तो तमिलनाडु वगैरह में भी आपको, गोवा वगैरह में भी कम कम क्वांटिटी में बॉक्साइट मिल जाएगा, कम कम क्वांटिटी में बॉक्साइट मिल जाएगा। अब बात करते हैं कॉपर की, तो Non ferrous minerals की अगर बात करें तो एक बॉक्साइट हो गया, दूसरा कॉपर। कॉपर की अगर हम बात करें तो कॉपर इंडिया में कैस क्या स्थिति है, तो देखो कॉपर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? मिलावट करके ज्वेलरी में मिला के दे देते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, वायर्स वगैरह जो है ना, कॉपर वायर्स मोस्ट सूटेबल होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, ठीक है। तो उस कारण से क्या है, कॉपर की डिमांड हमेशा ज्यादा रहती है। तो copper is an indispensable metal in the electrical industry for making wires, electric motors, transformers and generators, ठीक है। तो कॉपर इन सारे पर्पस के लिए कॉपर का इस्तेमाल किया जाता है। किन सारे पर्पस के लिए? कि इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज जो है ना, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में आप वायर बना लो, इलेक्ट्रिक मोटर्स बना लो, ट्रांसफॉर्मर्स बना लो, जनरेटर वगैरह में आप जैसे देखा होगा पंखे वगैरह में वो पूरा कॉपर की वायरिंग रहती है अंदर, ठीक है। तो इस सेंस में कॉपर एक इंपॉर्टेंट क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट मेटल होता है, एक इंपॉर्टेंट नॉन फेरस मेटल होता है, ठीक है। इट इज अलॉयबल, ठीक है, मिक्स, मिक्सिंग कर देते हैं, अलॉय बना सकते हो उससे। मिलेबल है, डक्टाइल है, शीट बना दोगे कूट कूट के इस तरह से क्या उसकी शीट बन जाती है, पतले पतले तार बन जाते हैं, डक्टाइल है, मिलेबल है उसी सेंस में, ठीक है। It is also mixed with gold to provide strength to jewellery. आपने सुना होगा ना 24 कैरेट गोल्ड जो होता है, तो ऐसे बोर्ड लगाते हैं बड़ा सा 24 कैरेट गोल्ड, 24 कैरेट का सोना, ठीक है। तो वो 24 कैरेट बहुत लचीला होता है, उंगलियों से मुड़ जाता है, उसको हल्की सी स्ट्रेंथ देने के लिए कॉपर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कॉपर का इस्तेमाल किया जाता है। कॉपर के अलावा जैसे देखोगे तो, अ, ब्रास जो होता है, ठीक है, तो उसका भी इस्तेमाल किया जाता है। इस तरह से क्या है कि गोल्ड को थोड़ी स्ट्रेंथ देने के लिए कॉपर और इन चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। लालिमा आ जाती है सोने पे हल्की सी, उसको कॉपर मिला देते हैं तो, तो ये कॉपर की स्थिति हो गई। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन अगर समझे तो देखो बेसिकली मैं आपको एक चीज बताता हूं, जब भी आप पढ़ते हो ना तो ध्यान रखना कि जो डेजर्ट एरिया रहता है वहां पे कॉपर बहुत मिलता है। इंडिया में वैसे आप देखोगे तो कॉपर का प्रोडक्शन कोई इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन आप वर्ल्ड वाइड देखोगे तो अटाकामा डेजर्ट में जो माइंस वगैरह है वहां कॉपर निकलता है, ठीक है, डेजर्ट एरिया। तो इंडिया में भी कहाँ है, वही राजस्थान वगैरह वाला जो एरिया होगा, ठीक है, मध्य प्रदेश हो गया, ठीक है, अलवर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान हो गया, ठीक है, तो जहां सूखी वाली स्थिति रहती है थोड़ी सी, वहां कॉपर मिल जाता है। तो copper deposit mainly occurs in Singhbhum district of Jharkhand, Balaghat district of Madhya Pradesh, Balaghat Madhya Pradesh में कॉपर मिल जाता है। फिर क्या है, Jhunjhunu and Alwar districts in Rajasthan. तो इस तरह से ये डिस्ट्रीब्यूशन आपने देख लिया कॉपर का भारत के अंदर, ठीक है। माइनर प्रोड्यूसर्स की बात करें तो minor producers of copper are, ठीक है, अग्नि, आ, क्या है ये, अग्नि गुंडाला, ठीक है, अग्नि गुंडाला, ठीक है, Agni Gundala in Guntur district Andhra Pradesh, Chitradurga and Hassan district Karnataka and South Arcot district in Tamil Nadu. तो ये माइनर प्रोड्यूसर्स है। बाकी मेजर प्रोड्यूसर देखोगे तो राजस्थान में जो अलवर डिस्ट्रिक्ट हो गया, ठीक है, झुंझुनू हो गया, ठीक है, तो झुंझुनू हो गया, अलवर डिस्ट्रिक्ट हो गया, तो ये मेजर प्रोड्यूसर्स हैं। और माइनर प्रोड्यूसर्स में आप आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु के ये स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट जो है, जैसे चित्रदुर्गा हो गया, हस-, हसन हो गया, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट हो गया और साउथ एरकोट डिस्ट्रिक्ट हो गया। क्लियर हुआ? So this was all about the distribution of copper in India. Copper का डिस्ट्रीब्यूशन भी समझ में आ गया, ठीक है। कॉपर के बाद में अगली चीज क्या है? कॉपर के बाद में अगली चीज जैसे अगर हम कूदें तो अगला हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नॉन मेटालिक मिनरल्स के बारे में पढ़ेंगे। मेटालिक हो गए, ठीक है, मेटालिक में आपने फेरस नॉन फेरस दोनों पढ़ लिए। अब नॉन मेटालिक मिनरल्स जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। I hope you enjoyed it, आपको सारी चीजें समझ में आई यहाँ पे। तो अभी के लिए stay connected, keep learning, uh, signing off with this together we can we will. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.